नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पे। मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं मुझे my biggest classes YouTube channel पर। बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर आपने अभी तक क्लासेस शुरू नहीं करी, सर आपने आरटीआई डाली थी उसका क्या हुआ। तो दोस्तों आरटीआई का भी रिप्लाई नहीं आया, जैसे ही रिप्लाई आएगा सबसे पहले आपको वीडियो बनाकर बता देंगे। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा और साथ साथ आप अपनी पढ़ाई पर भी पूरा फोकस रखिएगा। इंतजार मत कीजिएगा कि कब एग्जाम होगा कब क्या होगा। जो भी एग्जाम सामने है उसको देते रहिए, जो टारगेट है उसको ध्यान में रखिए और तैयारी में लगे रहिए। बिल्कुल ये समझिए कि परीक्षा होनी है, बहुत जल्द होनी है और इसी साल ही होनी है, यानी इक्कीस में तो हो ही जाएगी। मार्च में हो, फरवरी में हो, अप्रैल में हो, जब भी होगी परीक्षा आपकी निश्चित तौर पे होनी होनी है। हम फॉरेस्ट गार्ड वालों की बात करें, वो दूसरे दोस्त ये ना समझें कि किसके बारे में ये बता रहे हैं। तो दोस्तों बिल्कुल आप उसकी टेंशन मत लीजिए, उसका जैसे ही रिप्लाई आ जाएगा हम आपको उसका रिप्लाई तुरंत आपको कर देंगे वीडियो के माध्यम से। आज से शुरू करते हैं दोस्तों हिंदी की क्लास है और आज का चैप्टर रहेगा दोस्तों हमारा शब्द भेद से, है ना। अब आप लोगों के मन में दो तरह के डाउट होंगे कि सर आपने वर्णमाला क्यों नहीं शुरू किया या फिर आपने संज्ञा से क्यों नहीं शुरू किया। तो देखिए अगर हम संज्ञा को शुरू करते तो वहाँ दो तरह के कन्फ्यूजन आप लोगों को आते हैं। क्या क्या आते हैं? तो संज्ञा को जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो संज्ञा को हम व्युत्पत्ति के आधार पे जब बांटते हैं, संज्ञा को दो तरीके से बांटते हैं ना, अर्थ के आधार पे और व्युत्पत्ति के आधार पे। तो संज्ञा को जब व्युत्पत्ति के आधार पे आप बांटोगे तो वहाँ पे संज्ञा तीन तरह की बताई जाती है, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। अगर आपने पढ़ा हो तो तो वहाँ कन्फ्यूजन होता है कि ये सब चीज़ें क्या है, और फिर उसको समझते हैं कि संज्ञा एक विकारी शब्द होती है ना। तो विकारी शब्द क्या होता है और विकारी शब्द क्या होता है, इन सबको हम विस्तार पूर्वक समझने वाले हैं इस वीडियो में। यहाँ हम चीज़ों को क्लियर कर लेंगे तो आगे वाले जो चैप्टर हैं संज्ञा, सर्वनाम वगैरह से हमें दिक्कत नहीं होगी, इसलिए हमने चुना है शब्द भेद को। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी कि यहाँ से किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं और परीक्षा की दृष्टि से ये चैप्टर क्यों इंपॉर्टेंट है, तो इसकी भी बात हम साथ साथ करते हुए चलेंगे। चार से पांच तरह के क्वेश्चन दोस्तों परीक्षा में यहाँ से बन जाते हैं। अगर आपने इसको अच्छे से नहीं पढ़ा होता है तो क्वेश्चन छूटने के चांसेस पूरे पूरे रहते हैं। तो बिल्कुल समझेंगे दोस्तों कि व्युत्पत्ति, उत्पत्ति, प्रयोग, अर्थ ये सब क्या होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं शब्द भेद को। देखिए शब्द भेद का मतलब पहले तो ये समझिए कि शब्द किसको कहते हैं। आप परिभाषा को देखिए ना, एक या एक से अधिक वर्ण से बनी, एक या एक से अधिक वर्ण से बनी स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को हम क्या कहते हैं? वर्ण यानी कि शब्द कहते हैं। एक या एक से अधिक वर्ण से मिलकर बनी स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। ठीक है, देखिए शब्द का अपना एक मतलब होना चाहिए। किसी भी शब्द को आप लिख रहे हैं उसका एक मतलब होना चाहिए, तभी वो शब्द है, तभी वो कैसा शब्द है, एक सार्थक शब्द है, अन्यथा वो निरर्थक शब्द हो जाएगा। कुछ लोग इसको दो तरीके से भी बांटते हैं कि सर शब्द दो तरीके से होते हैं, एक निरर्थक शब्द होते हैं और एक सार्थक शब्द होते हैं ना।
तो हम जो बात कर रहे हैं वो सार्थक शब्दों की कर रहे हैं, निरर्थक शब्दों की बात नहीं कर रहे हैं। जब अर्थ की दृष्टि से हम इनको समझेंगे तब समझा देंगे कि आपको निरर्थक शब्द क्या होते हैं और सार्थक शब्द क्या होते हैं। फिलहाल तो आप समझते हुए चलिए कि शब्द को हम विभाजित कैसे करना है, यानी कि शब्द जो कितने तरीके से विभाजित किए गए हैं हमारी हिंदी में। यहाँ से क्वेश्चन ठीक ठाक बनते तो इसलिए इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ना भी जरूरी है। चलिए, शब्दों को हम दोस्तों कितने रूप से बांटेंगे? मुख्य तौर पे चार तरीके से बांटेंगे, व्युत्पत्ति, उत्पत्ति, प्रयोग और अर्थ के आधार पे। अब व्युत्पत्ति के भी अपने कई सारे कारण होते हैं, उत्पत्ति के भी होते हैं, प्रयोग के भी होते हैं और अर्थ के भी होते हैं। मुख्य रूप से हम कितने भागों में बांटते हैं इनको? चार भागों में। तो ये ध्यान रखना है आपको, परिभाषा ध्यान में रखनी है। और मुख्य रूप से कितने भागों में बांटते हैं? चार भागों में। पहला हम बांटते हैं दोस्तों इसको व्युत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। अब देखिए, कई बुक्स अगर आप देखेंगे तो यहाँ व्युत्पत्ति भी लिखा हुआ मिल सकता है आपको, रचना भी लिखा हुआ मिल सकता है और बनावट भी मिल सकता है। तो तीनों का मतलब एक ही है, तीनों का मतलब एक ही लगाना है आपको। व्युत्पत्ति आ जाए, रचना आ जाए या फिर बनावट आ जाए, उसका मतलब वो एक ही बात पूछ रहा है कि व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं। क्लियर हो गया? अच्छा, उत्पत्ति पे आ जाइए तो उत्पत्ति आ जाए या फिर स्रोत आ जाए या फिर इतिहास आ जाए, इन तीनों का मतलब, दोनों का मतलब भी उत्पत्ति से ही होता है। या वो इतिहास के आधार पे कह दे या फिर स्रोत के आधार पे कह दे या फिर ये कह दे कि उत्पत्ति के आधार पे, तो इसका मतलब वो एक ही बात पूछना चाह रहा है। अगला समझते हैं दोस्तों प्रयोग के आधार पे। तो प्रयोग के आधार पे भी कह सकता है आपसे, रूप के आधार पे भी कह सकता है, और ये भी कह सकता है कि व्याकरणिक दृष्टि के आधार पे अगर हम शब्दों को बांटें तो किस तरीके से बांटेंगे, ऐसे भी कह सकता है। अर्थ के आधार पे एक ही तरह से पूछेगा आपको, इसमें ज़्यादा डिवाइडेशन नहीं करेगा। अर्थ का मतलब एक ही होता है अर्थ, ठीक है। इन तीनों के तीन तीन नाम है तो वो आपको ध्यान रखने हैं। हमने नहीं लिखे हैं क्योंकि आपको अच्छे से बता सके। आप अगर नोट्स बनाते हुए चल रहे हैं तो इसका नाम लिख लीजिए, इन तीनों के, इसका नाम भी, इसका नाम भी और इसका नाम भी। चलिए अब व्युत्पत्ति के आधार पर समझते हैं, व्युत्पत्ति, रचना या बनावट, इनके आधार पर समझते हैं कि शब्द कितने प्रकार के होते हैं। तो व्युत्पत्ति के आधार पर दोस्तों हम इन्हें तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है। पहला रूढ़ में बांटते हैं, यौगिक में बांटते हैं और योग रूढ़ में बांटते हैं। अब समझते हैं कि रूढ़ शब्द क्या होते हैं, है ना, रूढ़ शब्द क्या होते हैं। देखिए, रूढ़ शब्द वैसे शब्द होते हैं जिनके दो सार्थक खंड नहीं कर सकते हैं हम। वैसे शब्द होते हैं जिनके हम दो सार्थक खंड नहीं कर सकते। देखिए, उन्हीं चीज़ों के हम सार्थक खंड नहीं कर सकते हैं जो कभी सार्थक खंडों से मिलकर नहीं बना होगा। यानी कि सार्थक खंड हम इसके इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सार्थक खंडों से मिलकर नहीं बना है, इसीलिए तो नहीं कर सकते, अन्यथा तो कर देते। अब जैसे एक शब्द है कल पर आज। अब जैसे कल को हम देखें, अगर इसको तोड़ के देखते हैं, जैसे का धन ला, ऐसे ही तो इसको अगर हम तोड़ना चाहें तो ऐसे ही तो तोड़ेंगे। अब देखिए का का कोई सार्थक मतलब नहीं है और ला का भी कोई सार्थक मतलब नहीं है, हम यही तो बताना चाह रहे हैं। यानी कि वैसा शब्द दो, जो दो सार्थक शब्दों में नहीं टूट सकता हो, यानी कि इसका मतलब कुछ निकलता और इसका कुछ मतलब निकलता, तब तो ये रूढ़ नहीं होता। लेकिन ना तो का का कोई सार्थक मतलब है ना ही ला का कोई सार्थक मतलब है, इसका मतलब ये एक रूढ़ शब्द की श्रेणी में चला जाता है। जैसा शब्द ये होता है वैसे का वैसा ही अपने रूप में बना रहता है, इसीलिए हम इसे मौलिक शब्द के नाम से भी जानते हैं या फिर अयौगिक शब्द के नाम से भी जानते हैं। अयौगिक शब्द के नाम से इसलिए जानते हैं क्योंकि ये किसी के योग से नहीं बना होता है। क्लियर हो गया? अच्छे से समझ में जब आएगा जब हम यौगिक को समझना शुरू करेंगे। देखिए यौगिक के नाम से पता चला दोस्तों कि ये योग हुआ है कुछ ना कुछ इसमें, है ना। तो अब यौगिक शब्द आपको कैसे पहचानना है, अगर आपके सामने कोई शब्द आ जाए तो कि वो यौगिक है या फिर रूढ़ है, उसको कैसे पहचानेंगे। तो देखिए विद्या, इसका मतलब है विद्यालय, है ना। तो विद्यालय को आप तोड़ के देखिए, विद्या प्लस आलय, आप ऐसे ही तो तोड़ेंगे इसको, विद्या धन आलय। तो विद्या का मतलब देखिए क्या होता है, विद्या का मतलब ज्ञान से होता है, आलय का मतलब जहां बैठ के हम ज्ञान को अर्जित करते हैं, यानी कि विद्या के लिए आलय, यानी कि विद्या का आलय। तो अब यहां से तोड़ते हैं पहले, चलो इसको बहुत ध्यान से समझते हुए चलिए दोस्तों, बहुत आसान होती है हिंदी, अगर आप ध्यान लगाएंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए विद्या, विद्या का मतलब हमें पता चल गया, अच्छा विद्या का मतलब ज्ञान की बात हो रही है। आलय, अच्छा आलय का मतलब जहाँ पे विद्या सिखाई जा रही है हमको, है ना। तो आलय का मतलब भवन से भी हो सकता है, मंदिर से भी हो सकता है। इस तरह से हम इसको समझ गए। इसका मतलब भी हमने निकाल लिया, इसका मतलब भी हमने निकाल लिया। तो इसका मतलब है कि दो सार्थक खंड हो गए इसके, इस शब्द के दो सार्थक खंड हो गए। इसका मतलब ये शब्द जो था वो यौगिक था, ठीक है। अब देखिए इसके सार्थक खंड इसलिए हो गए क्योंकि ये दो सार्थक खंडों से मिलकर बना था। हमने बताया था अभी कि टूट भी वही सकता है जो कभी बना हो यौगिक से किसी के, यानी कि किसी के योग से बना हुआ हो। तो इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल आपके हो सकते हैं, विद्यालय हो सकता है, विज्ञान हो सकता है, पाठशाला हो सकता है ना, जो भी आपको लगे जो कि दो सार्थक शब्दों से मिलकर बना है वह शब्द यौगिक शब्द की श्रेणी में आता है। चाहें तो आप इसके साथ साथ परिभाषा भी लिखते हुए चल सकते हैं। चलिए अगला समझते हैं दोस्तों योग रूढ़, है ना। अब देखिए योग रूढ़, इसके नाम को देखिए, योग प्लस रूढ़, यानी कि योग हुआ है रूढ़ शब्दों का। ऐसा ही तो लग रहा है इसके नाम को अगर हम पढ़े तो ऐसा लग रहा है कि भाई दो शब्दों का मतलब दो या दो से ज़्यादा शब्दों का योग हुआ होगा रूढ़ शब्दों का। तो इसको समझिए, देखिए इसकी परिभाषा पे जिक्र करते हैं पहले। वैसे शब्द, वैसे शब्द जो ना होते तो यौगिक हैं, वैसे शब्द जो होते तो यौगिक हैं लेकिन अपना अर्थ विशेष रखते हैं। क्या रखते हैं? अपना अर्थ विशेष रखते हैं या फिर अपना अर्थ रूढ़ रखते हैं। रूढ़ का मतलब जो कि नहीं टूट सकते हैं किसी में भी, है ना।
तो देखिए ये शब्द है जलज, जल प्लस जा से मिलकर बना, यानी कि जल में पैदा होने वाला, जल में पैदा होने वाला, जल में जीवित रहने वाला, है ना। तो जलज का मतलब क्या होता है? कमल से होता है। किससे लगाते हैं? कमल से लगाते हैं। लेकिन जलज अपने आप में अपना मतलब नहीं दे पा रहा है। क्यों नहीं दे पा रहा है? क्योंकि एक विशेष अर्थ पे ले जा रहा है, एक बाहरी अर्थ पे हमको ले जा रहा है। जलज का मतलब देखिए, इन शब्दों को पढ़ते टाइम जब आपको लगे कि अर्थात जैसी बात आ रही है, या वाली बात आ रही है, और वाली बात आ रही है, तो वह शब्द योग रूढ़ का शब्द होगा। जैसे जलज अर्थात कमल, है ना। दशानन यानी कि जिसके दस आनन है अर्थात रावण। लेकिन दशानन का अपना कोई मतलब नहीं है, अपना कोई विशेष मतलब नहीं, लेकिन एक विशेष मतलब पे लेके हमको वो शब्द जा रहा है। वैसा शब्द क्या कहलाता है दोस्तों? योगरूढ़ शब्द कहलाता है। एक बार और समझिए इसको, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं आपके। अब एक मोटी बात यहाँ पे समझते हुए चलिए, जो अपने हिंदू धर्म में देवी देवता हैं उनके जितने भी पर्यायवाची आप लोग सुनते हैं, दशानन हुआ, चक्रपाणि हुआ, नीलकंठ हुआ, है ना, ये शब्द क्या होते हैं दोस्तों? योग रूढ़ शब्द की श्रेणी में आते हैं। इन्हें आप बहुव्रीहि समास में भी पढ़ते होंगे काफ़ी सारी मात्रा में। तो समझ गए आप कि वैसा शब्द जो अपना एक विशेष अर्थ रखता है और किसी बाहरी अर्थ पे ले जाकर हमको बताता है, वैसा शब्द योग रूढ़ शब्द की श्रेणी में आता है। तो हमने व्युत्पत्ति के आधार पे दोस्तों इसको अच्छे से समझ लिया। तीन टाइप के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। अगली बात आपको बता दें दोस्तों, टेस्ट हमने आपके इसके तैयार कर लिए, यानी कि जो नोट्स हैं हिंदी के पूरी तरह से कंप्लीट है, लेकिन वो अभी आप लोगों को नहीं मिल सकते क्योंकि हम उसमें कुछ टेस्ट जोड़ रहे हैं, यानी कि कुछ प्रैक्टिस सेट आपके जोड़ रहे हैं बीस से पच्चीस, तो बिल्कुल एक पैकेज बन सके आपके फॉरेस्ट गार्ड के लिए। तो आप प्रैक्टिस भी करें और नोट्स की हिंदी, हिंदी के नोट्स भी आपको अच्छे से मिल सके। तो पच्चीस जनवरी के बाद ये नोट्स आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। तो आप चाहें तो इसका नोट्स बनाते हुए भी चल सकते हैं या फिर हम जो देंगे उसको भी ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। ए टू जेड चीज़ें बिल्कुल उसमें मिलेंगी। पूरा कंप्यूटरीकृत करा दिया है, जो हमारे हैंड राइटिंग नोट्स थे उनको हमने कंप्यूटर पर टाइप करा दिया, तो उनको आप लेना चाहें तो ले भी सकते हैं। अगला समझते हैं दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर। तो हमने बताया कि उत्पत्ति आ जाए, इतिहास आ जाए या स्रोत आ जाए, इसका मतलब आपको एक ही समझना है। अब देखिए इसको हम पांच तरीके से बांटते हैं। उत्पत्ति के आधार पे हम शब्दों को कितनी तरीके से बांटते हैं? पांच तरीके से बांटते हैं। कई किताबें इसको सिर्फ चार तरीके से बांटती हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और सिर्फ यहाँ तक विदेशज तक बांटती हैं। लेकिन अगर आप लूसेंट देखेंगे तो वो संकर को भी इसमें शामिल कर लेती है, यानी कि पांच तरह से बांट लेती है। एनसीईआरटी देखेंगे तो वो चार तरीके से ही इसको बांटती है। तो ध्यान रखना है, परीक्षा में आ जाएगा तो वो आपको क्या लगाना है, तो आपको पाँच ही टाइप लगाने हैं, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी जो मानता है वो पांच टाइप से ही मानता है। पूछे हुए सवाल हैं इस तरह के काफ़ी। अब समझते हैं दोस्तों तत्सम शब्द क्या होते हैं।
चलिए समझते हैं तत्सम शब्द को दोस्तों, है ना। तो तत्सम शब्द से आप अच्छी तरह परिचित होंगे क्योंकि इसको तो काफ़ी बार पढ़ा है आपने, तत्सम क्या होते हैं, तद्भव क्या होते हैं, फिर भी इसका जिक्र आया है तो करेंगे जरूर। देखिए इसका वीडियो आपको एक सेपरेट मिलेगा तत्सम तद्भव का, यानी कि जो आपको शब्द देखने हैं जो परीक्षा में ज़्यादा पूछे जाते हैं, इनका एक हम सेपरेट वीडियो लेकर के आएंगे। लेकिन यहाँ जो हम समझ रहे हैं वो समझ रहे हैं कि शब्दों के भेद क्या होते हैं, इनको शब्दों को बांटा किस तरीके से जाता है वो समझ रहे हैं, ना कि बिल्कुल कि सर इसके बहुत सारे एग्जाम्पल होने चाहिए, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल नहीं। ये हमें समझना है कि शब्दों का विभेदीकरण किस तरीके से किया जाता है ग्रामर में। चलिए तत्सम शब्द को ले लेते हैं। तो तत्सम शब्द जो होते हैं भाई संस्कृत के जैसे के तैसे जो अभी तक प्रयोग में चल रहे हैं, संस्कृत के वे शब्द जो संस्कृत से जिस तरह से निकले थे और वैसे ही आज भी प्रयोग में आ रहे हैं, वैसे शब्द क्या कहलाते हैं? तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे अग्नि, वायु, यानी कि संस्कृत का कोई भी शब्द आपको मिले वो शब्द तत्सम ही शब्द है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं? तत्सम कहते हैं। <clears throat> अगला समझते हैं तद्भव। तद्भव शब्द क्या होता है? तो वैसा शब्द जो बहुत सारी भाषाओं से विकृत हो गया, जैसे संस्कृत थी, उसके बाद पाली आई, उसके बाद प्राकृत आई, उसके बाद पुरानी हिंदी आई, फिर आधुनिक हिंदी आई। तो हम जो है आधुनिक हिंदी के युग में हैं। तो अब जो गुजरते गुजरते कई भाषाओं से जो शब्द अपना रूप खो बैठे हैं, यानी कि थोड़े विकृत हो गए, उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल से समझेंगे तो अच्छे समझ में आएगा। जैसे एक शब्द था हमारे पास कर्पूर, है ना, ये कर्पूर जो शब्द है दोस्तों एक तत्सम शब्द है, यानी कि एक संस्कृत का शब्द है। लेकिन जब ये पाली भाषा में गया तो ये हो गया दोस्तों कपूर। क्या हो गया? इसको ऐसे लिखा जाने लगा, किसमें? पाली भाषा में। लेकिन जब ये हिंदी भाषा में आया तो इसको हमने लिखा कपूर। क्या लिखा? कपूर लिखा। तो यानी कि कई भाषाओं से कोई शब्द गुजरा और अपना रूप, असली जो रूप था उसका, वो क्या हो गया? विकृत हो गया। वैसा शब्द क्या कहलाता है? यानी कि तद्भव शब्द कहलाता है, ठीक है। बाकी जो शब्द का रूप जो हमने बिगाड़ा अपने मुख सुख के कारण बिगाड़ दिया। कुछ शब्दों का रूप जो है, यानी कि कुछ शब्दों को हमें बोलने में दिक्कत होती है तो हमने उनको बोलने की आसानी के लिए उनका रूप बिगाड़ दिया। जैसे एक शब्द होता है क्षेत्र, आपने क्षेत्र शब्द को काफी बार सुना होगा, है ना, लेकिन ये जो होता है संस्कृत में होता है, लेकिन इसका वास्तविक मतलब हमने क्या बना लिया? खेत। वास्तव में खेत को हम क्षेत्र कहते हैं संस्कृत में, लेकिन हम क्या बोलते हैं इसको? खेत बोलते हैं, लेकिन होता ये क्षेत्र है। क्षेत्र बोलने में थोड़ी मुंह को दिक्कत होती है, खेत बोलने में उतनी दिक्कत नहीं होती। तो अपने मुख सुख के कारण भी हमने कुछ शब्दों को बिगाड़ दिया है। वैसे शब्द क्या कहलाते हैं? तद्भव शब्द कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अगला बचा दोस्तों हमारे पास देशज शब्द। इसको भी आपने बहुत पढ़ा होगा कि सर लोटा होता है, चारपाई होता है, खाट होता है, पेट होता है, टांग होती है। ये शब्द कैसे हैं? देशज शब्द है, है ना। तो देशज शब्द का दूसरा नाम क्षेत्रीय शब्द भी होता है, है ना। जैसे कि एक शब्द है हमारे पास लोटा, है ना। तो लोटा हमारे हो सकता है कि अपनी जो अपना क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, उसमें हो सकता है लोटा को लोटा कहा जाता है, फिर दूसरी भाषा में लोटा को कुछ और कहा जाता हो। लेकिन ये एक क्षेत्रीय शब्द है, यानी कि बहुत बड़े विस्तार में नहीं फैले हुए हैं।
लेकिन क्या है कि ये भी हमने अपनी क्षेत्रीय भाषा में इनका विकास कर लिया है। तो वैसे शब्द क्या कहलाते हैं? देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे थैला है, लोटा है। अब हम तो समझते हैं क्योंकि हमको पता है कि थैला क्या होता है, लोटा क्या होता है, टांग क्या होती है, चारपाई क्या होती है, खाट क्या होती है। लेकिन और अगर कहीं आप दूसरे स्टेट में जाके, दूसरे देश में जाके आप किसी से लोटा बोलेंगे तो शायद वो ना समझ पाए कि लोटे का मतलब क्या होता है, क्योंकि क्योंकि ये तो हमारे क्षेत्रीय शब्द है, है ना। तो वैसा शब्द जो हमने अपने क्षेत्र की भाषा में उत्पन्न कर लिए, वैसे शब्द क्या कहलाते हैं? देशज शब्द की श्रेणी में आते हैं। क्लियर हो गए? बहुत सारे एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं। परीक्षा में पूछा जाता है कि निम्न में से दिया हुआ शब्द देशज है, विदेशज है, तत्सम है, तद्भव है, इस तरह के क्वेश्चन आपको काफ़ी देखने को मिलते होंगे। अगला बात करते हैं दोस्तों विदेशज शब्द की, है ना। तो विदेशज शब्द की हमने एक लिस्ट दी है, इसको बहुत अच्छे से समझेंगे क्योंकि यहाँ से अच्छी खासी मात्रा में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए, जब हम हिंदी बोलते हैं, है ना, तो सिर्फ प्योर हिंदी थोड़ा ही ना बोलते हैं, यानी कि बिल्कुल अगर बिल्कुल शुद्ध हिंदी बोलें तो हो सकता है आपके घर वाले भी प्योर हिंदी को ना समझ पाए, आपकी बोले कि पता नहीं किस तरह की भाषा में बात कर रहा है, है ना, ऐसा हो जाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, बहुत सारी भाषाओं को मिक्स करके बोलते हैं। उसमें उर्दू भी होती है, कुछ इंग्लिश के शब्द होते हैं, कुछ फारसी के होते हैं, कुछ तुर्की के होते हैं, तब मिला के जो हम बोलते हैं वो उसको हम हिंदी कहते हैं। लेकिन वास्तव में वो शुद्ध हिंदी नहीं है। साहित्यिक हिंदी की बात नहीं कर रहे हैं, साहित्य लिखा हुआ है वो तो बिल्कुल साहित्यिक हिंदी है, लेकिन जो शब्द हम जो हिंदी हम बोलते हैं वो हमारी शुद्ध हिंदी नहीं है। उसमें क्या है, हमने बहुत सारे शब्दों को मिक्स किया हुआ है। जैसे कि यहाँ से समझते हैं, कुछ शब्द हम अरबी के बोलते हैं लेकिन हमको लगता है कि ये हिंदी के हैं। कुछ शब्द हम फारसी के बोलते हैं, अंग्रेजी के, तुर्की, पुर्तगाली, चीनी, है ना, फ्रांसीसी, जापानी, ऐसे शब्द भी हम बोलते हैं। अब जैसे एक शब्द होता है अदालत, तो अदालत हमको लगता है कि ये हिंदी का शब्द है, है ना, हम हिंदी बोल रहे हैं, लेकिन वास्तव में वो एक अरबी का शब्द है अदालत। फारसी जैसे जागीर, पर्दा, जहर, है ना, ये शब्द फारसी का है लेकिन हम हिंदी में प्रयोग करते हैं इसको, है ना। तुर्की, तुर्की शब्द ताश, तोप, कैंची, लाश, ये सब कैसे हैं, तुर्की शब्द हैं। तो हमारी जो समझने का मतलब है वो विदेशी शब्द समझने का मतलब है, यानी कि विदेशा शब्द को समझ रहे हैं कि विदेशा शब्द क्या होते हैं। ऐसे शब्द जो विदेश से आए हैं, यानी कि किसी दूसरे कंट्री से आए हुए हैं, लेकिन हमने अपनी हिंदी में इनको अपना लिया है, अपनी भाषा में जिनको अपना लिया है, वैसे शब्द क्या कहलाते हैं दोस्तों, विदेशज शब्द कहलाते हैं या फिर आगत शब्द कहलाते हैं, विजातीय शब्द कहलाते हैं। इनके अलग-अलग नाम भी हो सकते हैं। तो ये शब्द आपसे काफ़ी बार परीक्षा में पूछे जाते हैं कि बताइए गमला किस प्रकार का शब्द है, काजू किस प्रकार का शब्द है, या फिर संतरा किस प्रकार का शब्द है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि भाई विदेशी शब्द कौन से होते हैं, जो कि विदेश से आए हुए हैं, फॉरेनर हैं, विजातीय हैं, आगत हैं, जिनको हमने अपनी हिंदी में अपनाया हुआ है और जिनको हम बोलचाल की भाषा में प्रयोग करते हैं। क्लियर हो गया हमारा देशज, विदेशज, तद्भव, तत्सम। अगला बचता है दोस्तों संकर शब्द। संकर शब्द को हम अच्छे से समझते हैं क्योंकि संकर शब्द से अच्छे खासे क्वेश्चन बन जाते हैं, तो यहाँ से हम फंसने के चांसेस रहते हैं। चलिए संकर शब्द को समझते हैं अब, ठीक है। अब देखिए संकर का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स, है ना। संकर शब्द क्या होता है? दो अलग अलग भाषाओं से मिलकर जो शब्द बनता है वैसा शब्द क्या कहलाता है? संकर शब्द कहलाता है। जैसे एक शब्द ले लिया भाई हमने, रेल और गाड़ी, है ना, मिलकर क्या बनता है, ये रेलगाड़ी बनता है ना। अब देखिए रेल प्लस गाड़ी, इसको अलग अलग करिए तो रेल जो शब्द है, ये रेल जो शब्द है ये इंग्लिश का शब्द है, है ना, और गाड़ी जो शब्द है दोस्तों वो हिंदी का शब्द है। तो एक शब्द मिला इंग्लिश का और एक मिला हिंदी का, मिलके क्या हो गया, रेलगाड़ी। यानी कि ये शब्द क्या हो गया, संकर शब्द हो गया। ठीक है, दो अलग अलग भाषाओं से मिलकर जो शब्द बनता है वह शब्द क्या कहलाता है, संकर शब्द कहलाता है। अब ऐसे कुछ गिने चुने शब्द हमारे पास हैं जिनको हम अपनी हिंदी में पढ़ते हैं। बहुत ज़्यादा शब्द नहीं है, पचास चालीस शब्द हैं, आप आराम से इनको रट सकते हो। चलिए एक शब्द को और समझा देते हैं आपको। पानदान है, है ना, पानदान है। और अगला एक शब्द हमारे पास छायादार है, अफसरशाही है, इस तरह के शब्द होते हैं ना। तो देखिए छाया प्लस दार, अब ये छाया जो शब्द है दोस्तों ये संस्कृत का शब्द है, है ना, छाया किसका शब्द है, संस्कृत का शब्द है। लेकिन जो दार शब्द है ये काय का शब्द है, फारसी का शब्द है। तो भिन्न भाषाएं हैं ना दोनों, संस्कृत प्लस फारसी से मिलकर बना छायादार। तो ऐसे शब्द जो भिन्न भाषाओं से मिलकर बने हुए हैं और हिंदी में जिनका प्रचलन खूब तेजी से हो रहा है, वैसे शब्द क्या कहलाते हैं, संकर शब्द कहलाते हैं। आशा करते हैं दोस्तों ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको क्लियर ना हुआ हो तो वीडियो को रिवर्स करके देखिए, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो दो चीज़ें हमने यहाँ से समझी, व्युत्पत्ति के आधार पे समझ लिया और उत्पत्ति के आधार पे समझ लिया। चाहे तो नोट्स बनाते हुए भी चल सकते हैं। अगले आ जाते हैं भाई प्रयोग के आधार पे। ठीक है, अब प्रयोग के आधार पे समझिए। देखिए प्रयोग के आधार पे आपको किताबों में थोड़ा सा कंफ्यूजन मिलेगा, तो उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ही ये वीडियो बनाया है ना, जबकि आपका कंफ्यूजन दूर। प्रयोग के आधार पे कभी कभी वो सीधा कह देता है कि प्रयोग के आधार पे सब आठ प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं। तो वहाँ कंफ्यूजन आठ प्रकार के, हमने दो प्रकार के पढ़े हैं, विकारी और अविकारी। तो इस कंफ्यूजन को पहले दूर करते हैं। प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं। आपको क्या लगाना है, दो प्रकार ही लगाने हैं। अगर एग्जाम में आ जाएगा तो दो ही लगाने हैं। ये आठ का कंफ्यूजन अभी दूर कर देते हैं। देखिए एक होता है विकारी शब्द और एक होता है दोस्तों अविकारी शब्द। पहले समझिए कि विकारी शब्द क्या होता है, उसके बाद समझेंगे कि अविकारी शब्द क्या होता है। तो विकार का मतलब होता है दोष। विकार का मतलब क्या होता है, दोष, यानी कि जिसमें कुछ विभाजन करने की संभावना हो, यानी कि जो विभाजित हो सकता हो, टूट सकता हो, यानी कि उसका रूप विकृत हो सकता हो, वैसा सब विकारी शब्द होता है, है ना। विकार का मतलब वैसे भी आपको पता होगा रोग से होता है, एक तरह से ये दोष से होता है। अब जैसे कैसे समझेंगे उसको, ऐसे समझिए। एक शब्द हमने कोई ले लिया लड़का, एक शब्द हमने क्या ले लिया, लड़का ले लिया। अब देखिए इसको व्याकरणिक दृष्टि से समझिए कि इसकी परिभाषा वास्तव में किताब में क्या होती है। तो लिंग वचन कारक, लिंग वचन कारक के अनुसार जिन शब्दों में परिवर्तन संभव हो जाता हो वह शब्द विकारी शब्द कहलाते हैं, है ना। अब ऐसा नहीं है कि भाई तीनों में ये नियम लगना चाहिए, कारक वचन लिंग, किसी एक नियम को भी अगर कोई शब्द फॉलो कर गया तो वो विकारी की श्रेणी में चला जाएगा। जैसे एक शब्द है हमारे पास लड़का, लड़के का अगर हम वचन देखें तो एक वचन है, लड़का एक है, एक वचन में है ना।
इसका लिंग चेंज करके देखते हैं अगर हो रहा है या नहीं। तो लड़के का हमने करा लड़की पढ़ रही है, है ना, लड़के से बना लड़की, लड़की पढ़ रही है, यानी कि लिंग चेंज हो सकता है इस शब्द का, इसका मतलब ये विकारी की श्रेणी में चला जाएगा। वचन देखते हैं इसका, लड़के पढ़ रहे हैं, यानी कि लड़का एक था, वचन हमने बहुवचन कर दिया, अभी वो एक वचन में था, अभी हमने इसको क्या कर दिया, बहुवचन में कर दिया। लड़के पढ़ रहे हैं, यानी कि बहुत सारे लड़कों की बात हो रही है, यानी कि वचन के अनुसार भी इसमें चेंजिंग आ रही है, इसका मतलब विकारी की श्रेणी में जा रहा है। कारक के अनुसार देखें, लड़का एक है, देखो अगला समझते हैं कारक के अनुसार, लड़कों ने किताब पढ़ी, यानी बहुत सारे लड़कों ने, किन्होंने, लड़कों ने, तो यानी कि ने जो है दोस्तों कारक चिन्ह है, तो कारक चिन्ह के अनुसार भी परिवर्तन संभव इसके अंदर है। तो ये शब्द दोस्तों कैसा शब्द है, एक विकारी शब्द है, इसमें विकार उत्पन्न हो सकता है। बहुत सारे शब्द ऐसे हो सकते हैं, आप इनको इस तरह से प्रयोग करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें विकार उत्पन्न हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। आगे विकारी पे बात करेंगे, उससे पहले एक चीज़ और समझ लीजिए यहाँ से। अब देखिए विकारी शब्द की श्रेणी में हिंदी में कौन कौन आता है, ये आपने काफ़ी पढ़ा होगा कि संज्ञा भी आती है, सर्वनाम आता है, विशेषण आती है और क्रिया आती है। तो समझिए विकारी की श्रेणी में चार शब्द आते हैं। शब्द का मतलब है ये चार पोर्शन आ जाते हैं हमारे। पहला है हमारा संज्ञा, दूसरा सर्वनाम, तीसरा विशेषण और चौथा क्रिया। यानी कि जो शुरू के चार हैं वो होते हैं दोस्तों विकारी। वो क्या होते हैं, विकारी। बाद में जो चार बचे उनकी बात अभी करेंगे। अब देखिए कैसे पता करें सर कि ये विकारी होते हैं या फिर नहीं होते हैं, तो इसको अच्छे से समझिए। संज्ञा है तो कैसे पता करेंगे कि भाई संज्ञा विकारी होती है या विकारी होती है। अब कोई भी एक संज्ञा शब्द उठा लीजिए जो संज्ञा की श्रेणी में आता हो, जैसे नदी है, है ना, तो नदी एक क्या है, संज्ञा है। कैसी संज्ञा वो छोड़िए, नदी शब्द क्या है, एक संज्ञा शब्द है, है ना। अब नदी कैसा, एक वचन है, स्त्रीलिंग में है, एक वचन है और स्त्रीलिंग में। अब देखिए लिंग तो उसका हम चेंज नहीं कर सकते हैं, नदी शब्द का लिंग चेंज नहीं हो सकता है क्योंकि है ना नदी का नहीं हो सकता, लेकिन वचन तो चेंज हो सकता है, नदी से नदियां तो हो सकता है। तो भाई वचन चेंज हो गया, इसका मतलब विकारी की श्रेणी में आ गई नदी। और नदी कहाँ से उठाया था हमने, संज्ञा से उठाया था, इसका मतलब संज्ञा विकारी होती है। क्लियर हो गया। अच्छा, सर्वनाम, कोई शब्द उठा लीजिए भाई सर्वनाम का, कोई भी उठा लीजिए, जैसे तुम उठा लीजिए, क्या उठा लीजिए, तुम। तुम का मतलब मैं आपको कह रहा हूं तुम, है ना। अब तुम शब्द को परिवर्तित करके देखिए क्या इसका वचन चेंज हो सकता है, तुम, तुमको हो सकता है। अभी अभी मैं एक को कह रहा था तुमको, यानी बहुत सारे लोगों की बात कर रहा हूँ, तुम लोगों को, तुमको, है ना। तो यानी कि वचन चेंज हो रहा है, इसका मतलब सर्वनाम भी हमारा क्या होता है, विकारी शब्द ही होता है। क्लियर हो गया। अच्छा, अब विशेषण को चेक करते हैं कि विशेषण भी विकारी होता है या फिर नहीं होता है। एक शब्द कोई विशेषण उठा लीजिए जो आपको लगता हो, चलो गरीब उठा लेते हैं, है ना। गरीब शब्द क्या है, एक विशेषण है, गरीबी संज्ञा है, गरीबी भाववाचक संज्ञा, लेकिन गरीब जो है विशेषण है। अब एक गरीब, गरीब क्या है, एक आदमी है ना, एक गरीब की बात हो रही है, है ना। जैसे ये गरीब है, अब हमें ये चेक करना है कि ये विकारी है या अविकारी है, तो हम इसको देखते हैं गरीबों करके देखते हैं, है ना। तो हमें पता, हाँ गरीबों, गरीबों यानी बहुत सारे लोगों की बात हो रही है, यानी बहुत सारे गरीबों की बात हो रही है। इसका मतलब भाई साहब इसका वचन चेंज हो रहा है, तो वचन चेंज हो रहा है, इसका मतलब विशेषण भी विकारी ही होता है हमारा। क्या होता है? विकारी ही होता है। वीडियो को अगर दोस्तों आपने लास्ट तक देख लिया तो आपका कोई भी कंफ्यूजन शब्द भेद से हम नहीं छोड़ने वाले हैं आज। क्लियर हो गया? चलिए अगला जो बचा हमारा क्रिया को देख लेते हैं, है ना। तो क्रिया में भी दोस्तों हम चेंजिंग कर सकते हैं। जैसे एक शब्द है हमारे पास चलना, क्या है? चलना एक शब्द है हमारे पास, है ना। तो चलना क्या है? क्रिया है, है ना। अब हम इसको देखिए चेंज कैसे कर सकते हैं। चलना से हम चला कर सकते हैं, चलते कर सकते हैं, है ना। यानी कि इसका भी रूप हम परिवर्तित कर सकते हैं, क्रिया का भी रूप हम परिवर्तित कर सकते हैं। किसके कारण? लिंग, वचन और कारक के अनुसार। तो यानी कि क्रिया भी क्या होती है हमारी, विकारी शब्द की श्रेणी में आ जाती है, ठीक है ना। तो अब आप समझ गए दोस्तों कि विकारी शब्द में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया किस तरह से आ जाते हैं। तो इस तरीके से ये आते हैं। अब समझते हैं दोस्तों अविकारी शब्दों को। ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर किसी भी दोस्त को क्लियर नहीं हो रहा तो वीडियो को रिवर्स करिए, फिर देखिए। अगर फिर भी क्लियर नहीं हो रहा तो कमेंट्स करिए, हम दोबारा से भी प्रयास करेंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए अविकारी शब्द को समझते हैं भाई, ठीक है। अविकारी शब्द क्या होते हैं, तो ठीक उल्टा करके देखते हैं भाई इसका, है ना। इन तीनों के कारण, इन तीनों के कारण किसी शब्द में अगर परिवर्तन संभव ना हो सकता हो तो वैसा शब्द अविकारी होता होगा। यही तो मतलब हुआ ना, लिंग, वचन और कारक के अनुसार जिन शब्दों में परिवर्तन संभव ना होता हो, है ना, कोई भी परिवर्तन जिन्हें हम विभाजित ही नहीं कर सकते हो, जिन शब्दों को तोड़ मरोड़ नहीं सकते हो, तो वैसे शब्द क्या कहलाते हैं हमारे? अविकारी शब्द कहलाते होंगे। इसका तो यही मतलब है ना। अच्छा चलो देखते हैं। अब एक शब्द है, चलो अब को हम लिंग चेंज करके देखते हैं। तो अब का तो हम लिंग चेंज कर ही नहीं सकते, कैसे कर सकते हो? अभी कर सकते हो क्या? तो अभी का तो कोई मतलब नहीं है, है ना। वचन भी चेंज नहीं कर सकते, अबे कर सकते हैं, नहीं कर सकते, अबे का कोई मतलब नहीं होता है, कर तो सकते हैं। अच्छा कारक के अनुसार भी इसको हम चेंज नहीं कर सकते। तो अब, कल, आहा, अरे, इन शब्दों को हम वचन चेंज नहीं कर सकते हैं, यानी कि कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं। वचन को छोड़िए, लिंग, वचन, कारक किसी भी अनुसार से इनमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता। तो वैसे शब्द क्या कहलाते हैं? अविकारी शब्द कहलाते हैं, ठीक है। अब जितने भी शब्द अव्यय होते हैं, जितने भी शब्द अव्यय होते हैं, अव्यय शब्द क्या होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। सारे अव्यय क्या होते हैं? अविकारी होते हैं। सबसे अच्छी बात यहाँ से आप समझिए, ठीक है। तो अव्यय शब्दों में हम कोई परिवर्तन कर ही नहीं सकते। कितने शब्द अव्यय होते हैं, जब अव्यय पढ़ेंगे तो इसको अच्छे से क्लियर करेंगे। तो क्लियर हो गया दोस्तों आपको कि अविकारी शब्द क्या होते हैं। देखिए यहाँ से समझिए, एक सेंटेंस में प्रयोग करके इसको देख लेते हैं। तुम अब, तुम्हें अब जाना चाहिए। तो अब जो शब्द है दोस्तों, जहाँ भी प्रयोग होगा ना, वो अपने इसी रूप में प्रयोग होगा, अब के तरीके से। चाहे आप इसे बहुवचन में कर लो, एक वचन में कर लो, स्त्रीलिंग में कर लो, पुल्लिंग में कर लो, कहीं भी इसका प्रयोग करो, अब जैसे का तैसा ही प्रयोग होगा। अरे अरे शब्द को आप कहीं भी प्रयोग कर लो, स्त्रीलिंग पुल्लिंग कहीं भी प्रयोग करोगे तो अरे अपना रूप नहीं खोएगा, ये जैसे का तैसा ही प्रयोग में आएगा। तो क्लियर हो गया दोस्तों हमारा विकारी शब्द और अविकारी शब्द। अगला समझते हैं दोस्तों अर्थ के आधार पे हम इनको किस तरीके से बांटते हैं। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, पहले ही हम कह चुके हैं, आप बिल्कुल पूरा वीडियो ध्यान से देखते रहिए अगर आपको अच्छे से इस चीज़ को समझना है तो। अगला चैप्टर हम संज्ञा लेकर के आएंगे, सर्वनाम, इस तरह से आगे बढ़ते रहेंगे, अब कोई भी डिले नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, पूछ लेता है दोस्तों कभी कभी परीक्षा में कि अर्थ के आधार पर शब्दों को कितने तरीके से हम बांट सकते हैं। तो काफ़ी किताबें तो ये कह देती हैं कि भी चार तरीके से बांट देते हैं, कुछ किताबें ये कहती हैं कि दो तरीके से बांटते हैं, निरर्थक और सार्थक, है ना, और सार्थक शब्दों को हम चार तरीके से बांटते हैं। तो अब आपको क्या याद रखना है कि आपको ये दोनों याद रखने हैं या फिर एक याद रखना है, तो यहाँ से समझिए, बहुत लॉजिकल बात है, इसको समझिए। अर्थ की दृष्टि से दोस्तों शब्द होते हैं हमारे पास चार प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। लेकिन कुछ किताबें ये कहती हैं अर्थ की दृष्टि से दो प्रकार के होते हैं, एक सार्थक शब्द, एक निरर्थक शब्द। उसमें सार्थक शब्द भी फिर चार प्रकार के होते हैं, कुछ किताबें ऐसे कहती हैं। लेकिन अब आपको क्या करना है, देखिए सार्थक शब्द क्या होता है, जिसका कोई मतलब निकलता हो, सार्थक मतलब निकलता हो, है ना। ऐसा तो नहीं कि मतलब कुछ भी आपने लिख दिया और वो कह दिया कि भाई ये एक शब्द है। शब्द तो है लेकिन उसका मतलब भी तो निकलना चाहिए, क्योंकि हम ग्रामर में जो पढ़ते हैं सार्थक चीज़ों को ही पढ़ेंगे, जिसका कोई अपना मतलब निकलता हो, जिसका मतलब ही नहीं है उसका हम पढ़ने का भी कोई मतलब नहीं है। अब जैसे एक सार्थक शब्द हमने ले लिया रोटी, इसको समझाने के लिए हमने लिखा है, है ना। तो ये एक शब्द रोटी, अच्छा अच्छा खाने वाली रोटी, एकदम दिमाग में आता है ना कि भाई रोटी की बात हो रही है, यानी खाने वाली रोटी की बात हो रही है। अब निरर्थक शब्द क्या होते हैं इसको समझिए। हम जैसे बोल देते हैं रोटी वोटी, हाँ भाई रोटी वोटी खाई, पानी सानी, है ना, इस तरह चाय वाय, इस तरह के शब्द जो बोलते हैं। अब भैया रोटी तो समझ में आ रही है बात कि रोटी का मतलब क्या होता है, लेकिन बोटी का मतलब क्या होता है, बोटी का मतलब वो मैं समझना आप। तो रोटी बोटी यानी कि जो एक तुकांत बना के जो बोला जा रहा है, ये इसका कोई मतलब नहीं है दोस्तों। रोटी बोटी पानी सानी, तो सानी का कोई मतलब नहीं है, है ना, बोटी का कोई मतलब नहीं है, चाय वाय बाय का कोई मतलब नहीं है। तो ये शब्द जो होते हैं दोस्तों निरर्थक शब्द की श्रेणी में काउंट किए जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे शब्दों को हम पढ़ते भी नहीं हैं, ऐसे शब्दों को फिर हम शामिल भी नहीं करते हैं, इसमें नहीं करते हैं। तो फिर हम यही समझते हैं कि अर्थ की दृष्टि से शब्द चार प्रकार के होते हैं, यानी कि सार्थक शब्द होते हैं, यानी कि अर्थ की दृष्टि से शब्द क्या होते हैं, सार्थक ही तो होते हैं। हम सार्थक शब्दों को ही पढ़ रहे हैं, तो सार्थक दृष्टि से देखें तो चार प्रकार के होते हैं। तो अब जब एक ही प्रकार है किसी चीज़ का, जब कोई एक ही प्रकार है तो उसको लिखने की जरूरत थोड़ा ही कि अर्थ के आधार पे शब्द एक प्रकार का होता है, उसके बाद उसको वही चार तरीके से और बांटते हैं, नहीं बांट सकते, क्योंकि एक से ज़्यादा प्रकार होंगे तभी हम उसको बांटेंगे। तो सीधा सीधा किताबें कह देती हैं कि अर्थ के आधार पर शब्द चार प्रकार के होते हैं, इसको वो खत्म कर देती हैं। तो सार्थक शब्द को ही हम पढ़ रहे हैं, ये किताब कहती है कि सार्थक शब्द को ही हम पढ़ रहे हैं, तो इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अर्थ के आधार पर दोस्तों क्या याद रखना है आपको, चार प्रकार से याद रखना है, एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी शब्द और विलोमार्थी शब्द। खूब पढ़े हैं आपने ये, लेकिन आज इनको विस्तार से समझिएगा, ठीक है।
अब देखिए, चलिए एकार्थी शब्द को समझते हैं कि एकार्थी शब्द क्या होते हैं। तो एकार्थी का मतलब नाम से ही पता चला, एक ही अर्थ रखते हो, यानी कि जिनका दूसरा अर्थ ना निकाला जा सकता हो। जैसे गंगा, हमने एक शब्द बोला गंगा, तो गंगा आप समझते हैं, अच्छा गंगा जो यूपी में होके जाती है, उत्तराखंड से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है, वो वाली गंगा है नहीं, इसका यही तो मतलब है। अब कोई व्यक्ति आपसे ये नहीं कह सकता कि गंगा का मतलब ये भी होता है। गंगा का मतलब क्या होता है? गंगा ही होता है। यानी कि ऐसा शब्द जो अपना एक ही अर्थ रखता हो क्या कहलाता है? एकार्थी शब्द कहलाता है। क्लियर हो गया? अच्छा, अनेकार्थी शब्द, शब्द एक हो, शब्द एक हो मतलब बहुत सारे निकलते हो, ऐसा सा अनेक अर्थ, यानी कि ऐसा शब्द जो अनेक अर्थ रखता हो। जैसे कि एक शब्द हमने लिया हार, है ना। अब हार का मतलब क्या होता है भाई? युद्ध में जो हार होती है यानी कि पराजय, उसको भी हम हार ही कहते हैं। गले में पहनने वाला जो होता है उसको भी हम हार कहते हैं। अच्छा, दूसरा शब्द एक और ले लेते हैं, चलिए कर ले लेते हैं। कर जो होता है ना, इस तरीके से लिखते हैं का रा कर। अब इसका मतलब दो तरीके से होता है, कर का मतलब हाथ भी होता है और कर का मतलब टैक्स भी होता है। तो शब्द एक मतलब अनेक, यानी कि अनेकार्थी शब्द। अच्छा, समानार्थी बहुत सारे शब्द हो सकते हैं, आप बुक्स उठाना, इसके बाद ऐसा नहीं कि वीडियो कंप्लीट है, वीडियो में ये एग्जाम्पल कम लिखे हुए हैं, एग्जाम्पल आपको सॉर्ट आउट करने हैं, टेस्ट भी आएगा इसके बाद, बोर्ड लगाना है आपको। समानार्थी शब्द है ना, तो यानी कि बहुत सारे शब्द जो समान अर्थ रखते हो लेकिन बात एक ही चीज़ की करते हो। जैसे फूल है, प्रसून, सुमन, है ना, वो सब किसकी बात कर रहे हैं? पुष्प, किसकी बात कर रहे हैं? ये सब फूल की ही बात कर रहे हैं। ये फूल के नाम क्या कर रहे हैं? अनेक अनेक बता रहे हैं, लेकिन बात एक ही है, फूल की कर रहे हैं, ठीक है। तो समानार्थी यानी समान अर्थ रखने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? समानार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे हमने भी बताया फूल, है ना, इसको प्रसून भी कहते हैं, सुमन भी कहते हैं, पुष्प भी कहते हैं। ये सब किसके मतलब है? फूल के ही मतलब है। तो समान अर्थ रखने वाले शब्द। विलोमार्थी है ना, समानार्थी को पर्यायवाची भी समझते हैं, पर्यायवाची को अच्छे समझेंगे आप, पर्यायवाची शब्द होते हैं, काफ़ी पढ़ते हैं आप इसको, ये तो पर्यायवाची है। विलोमार्थी का मतलब सीधी सीधी हो गया उल्टा मतलब रखने वाले, जैसे पाप, पाप का उल्टा पुण्य, सच, सच का उल्टा झूठ। क्लियर हो गया? तो दोस्तों हमने इनको बांटा चार तरीके से। एक रफली आइडिया और देते हैं आपको, जिससे आपको थोड़ी सी चीज़ें रिकॉल हो सकें। व्युत्पत्ति के आधार पर हमने बताया तीन तरीके से, उत्पत्ति के आधार पर भी तीन तरीके से, प्रयोग के आधार पर भी तीन तरीके से। तीन तरीके का मतलब है तीन नाम होते हैं इनके, है ना। व्युत्पत्ति आ जाए, रचना आ जाए, बनावट आ जाए, मतलब व्युत्पत्ति पूछ रहा है। उत्पत्ति इतिहास स्रोत यानी कि उत्पत्ति पूछ रहा है। प्रयोग रूप व्याकरणिक या फिर प्रयोग यानी कि एक ही मतलब पूछ रहा है। क्लियर। रूढ़ शब्द क्या होते हैं अच्छे से समझा, यौगिक क्या होते हैं, योगरूढ़ क्या होते हैं, हमने ये सब चीज़ें अच्छे से क्लियर कर ली। आप लोग इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, है ना। अगर समझ में नहीं आ रहा तो रिवर्स कर लीजिए, अगर फिर भी समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट्स करिए कि सर यहाँ से चीज़ें क्लियर नहीं हुई। किसी चीज़ में अगर डाउट हो रहा है तो आप कमेंट्स करिए, ग्रुप में आप लोग जुड़े हुए हैं।
इस वीडियो का जो टेस्ट है दोस्तों हम कल डालेंगे, यानी कि आज तो ये वीडियो आपको सुबह में मिली है, अब कल इसका जो दोपहर में टेस्ट आ जाएगा। आप इस टेस्ट को बहुत ध्यान से लगाइए, कम से कम 40 से 50 क्वेश्चन हम इसमें लेकर के आएंगे कि आपके क्वेश्चन यहाँ से किस टाइप के बन रहे हैं। अब आपके पास जो भी बुक्स है, आपके पास जो भी बुक्स है, शब्द भेद को खोलिए और एक तरफ से पढ़ना शुरू कीजिए कि क्या-क्या नई चीज़ें सर ने बताई हैं या फिर क्या-क्या नई चीज़ें हमसे छूट रही थी जो आज हमें पता चली। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगला वीडियो बहुत जल्द अपलोड करेंगे, यानी कि संज्ञा का। अब अगला वीडियो हम करेंगे संज्ञा का अपलोड, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि आप लोग इसी तरह से प्यार अपना बनाए रखिए, वीडियो देखते रहिए। टेस्ट मैडम सुबह में लगवाती हूँ यूपी जीके का और हिंदी का, वो टेस्ट भी आप लगाते रहिए, बिल्कुल भी कोताही मत करिएगा। जो लोग अपनी पढ़ाई में लापरवाही करेंगे उसका हिसाब यूपी ट्रिपल एस सी कर देगा। किस दिन? जिस दिन आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम होगा उस दिन। फिर मत रोना कि सर मेरे तो हिंदी में 40 रह गए, 50 रह गए, है ना। फिर तो भैया यही जवाब होगा कि आपने मेहनत ही नहीं करी थी। जो लोग मेहनत कर रहे हैं वो लोग एक दिन ज़रूर सफल होंगे, ऐसी हम उम्मीद, कामना और आशीर्वाद रखते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।